फाइनली सर्दियाँ आ चुकी हैं, धूप बहुत ही प्यारी लग रही है और face oil का इस्तेमाल करके अपनी स्किन को हाइड्रेट करने का, मॉइस्चराइज करने का और वो ग्लो देने का टाइम आ चुका है। पर कौन सा वाला face oil? आज वाला ट्राई करें। ऑफ कोर्स बहुत ही सिंपल है, इकोनॉमिकल है एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली बहुत ही इफेक्टिव है। आइए जानते हैं कि कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे पानी है एकदम फ्लॉलेस और खूबसूरत सी स्किन। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello everybody, welcome back to the channel. I hope you all are doing wonderfully great. Channel पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम Preity Prerna। बेहतरीन DIY रेमेडीज हफ्ते में तीन दिन मैं यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर करती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके वो बेहद खुश हैं। तो अगर आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है, बिल्कुल मुफ्त है। नीचे लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, उसको क्लिक करते ही आप परिवार का हिस्सा हो जाएंगे। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगे और आप किसी भी मैजिक को मिस नहीं करेंगे। आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक थ्री स्टेप प्रोसेस शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही सिंपल है, कोई भी इस्तेमाल कर सकता है और इमीडिएट रिजल्ट्स आपको दिख सकते हैं। हाउएवर ये एक नेचुरल रेमेडी है तो इससे आप कोई मैजिक एक्सपेक्ट मत कीजिए इन द शॉर्ट रन। यानी कि पहले एप्लीकेशन में आप चाहते हैं कि आपकी स्किन एकदम फ्लॉलेस और पिंकिश ग्लो आपको दिख जाए, ये शायद पॉसिबल ना हो, लेकिन अगर आप डिसिप्लिन वे में रेगुलरली इसका इस्तेमाल करते रहते हैं, जैसा कि मैं आपको आगे बताने वाली हूँ, तो मैं आपको प्रॉमिस कर रही हूँ कि आपकी स्किन पर आपको किसी भी मॉइस्चराइजर का, किसी भी हाइड्रेशन का, किसी भी एक्सटर्नल एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, सपल और बहुत ज़्यादा ग्लोई हो जाएगी। तो जल्दी से शुरू करते हैं what all needs to be done. सबसे पहले स्टेप के लिए आपको आपके चेहरे को वॉश करना है, लेकिन याद रखिएगा कि ठंडियाँ पड़ रही हैं और ठंडे पानी से हम मुंह धोते हैं तो कई बार हमारा जो स्किन है कई कई कुछ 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 एरियाज में खुश्क हो जाती है। जैसे नाक के अराउंड अगर हल्का सा भी जुकाम लगा तो पूरी की पूरी स्किन हो जाती है। किस किस की होती है नीचे लिखकर बताइए। कई बार हम लोग सही टेम्परेचर ऑफ वाटर का इस्तेमाल चेहरे पर नहीं करते हैं, जिसकी वजह से कुछ कुछ एरिया में रफनेस आ जाती है, स्टिफनेस आ जाती है, स्किन फटी फटी सी दिखती है। इसीलिए बिल्कुल इतने पानी का इस्तेमाल, टेम्परेचर पानी का इतना होना चाहिए कि उसकी ठंडक मर जाए, दैट्स इट. और उससे आप चेहरे को वॉश कर लीजिए। इससे होगा ये कि चेहरा परेशान नहीं होगा और वो जो खुश्की आ जाती है वो आपके चेहरे पर नहीं आएगी। अगर आप शॉर्टकट मारना चाहते हैं तो किसी अच्छी क्वालिटी का मिसेलर वाटर आप अपने लिए लेकर आइए। ज़रूरी नहीं है कि, कि हर कंपनी का आपको सूट करे, तो हिट एंड ट्रायल मेथड आपको करना पड़ेगा। कुछ ऑप्शंस जिनके लिए मैं कंफर्टेबल हूँ वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। तो आप मिसेलर वाटर लेकर अपने चेहरे को अच्छे से वाइप ऑफ कर लीजिए।
अगर first thing in the morning कर रहे हैं तो आप फेस वॉश भी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर you know सुबह टाइम नहीं है, हम ऑफिस से आके या सम अदर टाइम दिन में, तो आप मिसेलर वाटर से अपने चेहरे को अच्छे से वाइप ऑफ कर लीजिए। एंड उसके बाद आप करेंगे स्टेप नंबर टू, जिसके लिए आपको चाहिए रोज़ वाटर और इसमें आपको लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल। आप चाहें तो यहाँ पर एसेंशियल ऑयल का भी इन्फ्यूजन कर सकते हैं फॉर खुशबू, बाकी और कोई पर्पस नहीं है। और अच्छे से इसको शेक करके एक स्प्रे बॉटल बनाकर रख सकते हैं। इसको आप अपने चेहरे पर अच्छे से स्प्रे करेंगे अपनी स्किन को प्रेप करने के लिए कि कुछ बहुत ही ब्यूटीफुल आपकी स्किन पर होने वाला है। तो जस्ट स्प्रे एंड जस्ट हल्का हल्का टच करेंगे, हमें मसाज नहीं करनी है, जस्ट हल्का हल्का कि पूरा का पूरा जो हमने स्प्रे किया है वो स्किन पर अच्छे से चला जाए और वो जो मॉइस्चर है एलो का भी और रोज़ वाटर का डिस्टिलनेस है वो हमारी स्किन पर बहुत अच्छे से सेटल हो जाए। डन। इसको आप अपनी स्किन पर अपने आप ही सेटल होने देंगे। और इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप नंबर थ्री, जिसके लिए आपको कुछ मिक्स एंड मैच किचन में जाकर करने पड़ेंगे और ये बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको चाहिए एक छोटी सी बॉटल, कोई भी आप ले सकते हैं ताकि हम लंबा बनाकर रख सकें। आप चाहें तो इंस्टेंट उसी समय के लिए भी बनाकर you know उस यूज़ कर सकते हैं, पर बनाकर रख लेंगे तो इन्फ्यूजन बहुत सुंदर होता रहेगा। इसके लिए आपको चाहिए one part of almond oil यानी कि बादाम का तेल। I need not tell you कि बादाम का तेल आपकी स्किन के लिए किसी भी face oil को लिटरली मतलब फेल कर सकता है, बिल्कुल फेल कर सकता है। इसके अंदर इतनी ताकत होती है। दूसरा ingredient जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है Vitamin E oil. यहाँ पर आपने जितना भी आमंड ऑयल लिया था आप उसका वन टेंथ यानी कि few drops of vitamin E लेंगे, क्योंकि आमंड ऑयल अपने आप में ही एक कंप्लीट रेमेडी है विटामिन ई के लिए। लेकिन क्योंकि हम इसको थोड़ा स्ट्रॉन्गर करना चाहते हैं विटामिन ई का कंटेंट आपकी स्किन के लिए, तो यहाँ पर आप कॉन्सेंट्रेटेड Vitamin E oil ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ एक कैप्सूल Vitamin E oil लिया है और आपको इसमें लेना है अपना तीसरा ingredient जो कि आपकी स्किन के लिए अपने आप में एक टॉनिक है। इसके बारे में आप जितना पढ़ेंगे आप हैरान ही होते रहेंगे कि अच्छा ये ये भी कर सकता है, अच्छा ये ये भी कर सकता है, ये पिगमेंटेशन सॉल्व कर सकता है, ये हमारे चेहरे के हाइड्रेशन या डिहाइड्रेशन जो भी इशू है उनको फिक्स कर सकता है, आपके चेहरे पर किसी भी तरह का अनइवननेस है उसको भी ये ठीक करता है। तो यानी कि ये एक सर्वगुण संपन्न रेमेडी है आपकी स्किन के लिए जो कि है कैस्टर ऑयल। आपने वन पार्ट आमंड ऑयल लिया था, आपको वन पार्ट यहाँ पर लेना है कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल, जो कि मैंने कहा आपकी स्किन के लिए बहुत ही कमाल का है। आपके चेहरे पर सन डैमेज हो रखा है तो भी उसको फिक्स कर सकता है, और अगर हो सकता है because of the UV radiation ये उसको भी प्रिवेंट करता है। जी हाँ, तो अगर वो जो टैन आ जाता है चेहरे पर, कालापन आ जाता है, हम लोग परेशान रहते हैं कि अरे कैसे हटाए टैन, तो ये तरीका आपको उसमें भी हेल्प कर सकता है। तीनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और आपका face oil बेस रेडी हो चुका है। अब अब देखिए, हम इतने सारे एक्सपेंसिव फेस ऑयल्स इस्तेमाल करते हैं और सब में जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं वो आयुर्वेदिक ही होते हैं, यस नो। तो यहाँ पर आप बहुत ही सिंपली जस्ट इनकॉर्पोरेट कर दीजिए सैफरन स्ट्रैंड्स, यानी कि केसर के जो धागे होते हैं, बहुत ही सिंपल 3 से 4 धागे आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जस्ट पिंच ऑफ इट, जितना आपके हाथ में आते हैं उतने आप यहाँ पर ले लीजिए और उसके बाद इसको आप सन में इन्फ्यूजन के लिए रख दीजिए। यकीन मानिए आप हैरान हो जाएंगे, मात्र एक दिन में ये इन्फ्यूजन शुरू हो जाता है। तेल का रंग बहुत ही खूबसूरती के साथ सुनहरी तरफ चला जाता है और ये इन्फ्यूजन बहुत ब्यूटीफुल होने लगता है। अगर आप चाहें तो कुछ दिनों के लिए, 3 से 4 दिन के लिए इसको सन इन्फ्यूजन के लिए रख सकते हैं और उसके बाद आपका तेल बनकर रेडी हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना। पहले 2 स्टेप के बाद जैसे आप तीसरे स्टेप पर आएंगे, आपको यही ऑयल लेना है और बहुत सिंपल सिंपल डॉट्स अपने पूरे चेहरे पर ले लेने हैं। चाहे तो गर्दन पर भी ले सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम, बल्कि करना चाहिए। कई बार अनइवननेस आ जाती है गर्दन में और स्किन के टोन में, वो नहीं होगी। और उसके बाद आप बहुत अच्छे से अपने चेहरे को मसाज कीजिए। आप गुआशा का इस्तेमाल करते हैं तो उसका इस्तेमाल कीजिए। आप सिर्फ हैंड से मसाज करते हैं तो हैंड से बहुत प्रॉपर मसाजिंग कीजिए। देखिए आपकी स्किन जो है ना, बहुत सारे टूल्स आ चुके हैं अब फेस के लिए कि आप फेस वॉश के लिए भी टूल आ गया है, मसाजिंग के लिए भी टूल आ गया है, समथिंग और the other. But believe me, और मैंने हर टूल ट्राई किया है, ऐसी बात नहीं है कि मैं आपको बस ऐसी हवा में बोल रही हूँ कि मत ट्राई करो। हर टूल को ट्राई करने के बाद मैं आपसे ये कह रही हूँ कि हमारी स्किन को हमारा टच चाहिए। आप कर लीजिए, टूल्स इस्तेमाल कर लीजिए, करने के बाद पता चलता है कि मैं ना आपको डिफ्रेंशिएट पता चलेगा कि हाँ ऐसा है। आपकी स्किन को आप जितना अपने हाथों से बेटर ऑफ कर सकते हैं, कोई टूल आपको हेल्प नहीं कर सकता। टूल यूज़ कीजिए, I am not against it, गलत चीज़ मत ले जाते हैं कई बार ना। आप टूल्स का इस्तेमाल कीजिए if you are comfortable, but keep switching. Tools का इस्तेमाल कीजिए लेकिन हाथों का भी इस्तेमाल कीजिए, is the only point I want to say. तो अच्छे से मसाज कर लेने के बाद आप चाहें तो गुलाब जल और एलो का जो स्प्रे था दोबारा चेहरे पर लगा सकते हैं। कहने का मतलब है और ऑयल आपको नहीं लेना है, इसी ऑयल से जितना मसाजिंग करनी है। आपको लगता है कि ऑयल ख़त्म हो गया है या स्टिफनेस आ रही है, क्योंकि लिटरली एब्जॉर्ब हो जाता है आपकी स्किन पर, और आप इसको अच्छे से स्प्रे करने के बाद फिर से मसाज कर सकते हैं। डन। ये कर लेने के बाद आपको दिखेगा कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा या तो रेड हो जाएगी बिकॉज यू नो लिटरली आपने ऑयल से मसाजिंग की है। अदरवाइज आप इसको अपने चेहरे पर ये जो, जो भी अगर डार्कनेस भी आ सकती है, इफ एट ऑल आप थोड़ा सा वीटिश टोन के हैं तो आपको स्किन में डार्कनिंग भी लग सकती है, बट जस्ट डोंट वरी, ये ब्लड का सर्कुलेशन आपके चेहरे पर आ रहा है, विच विल एक्चुअली आपको इवेंचुअली लगेगा कि आपके चेहरे पर कोई परेशानी हो रही है या एलर्जी हो रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। इसको आप अपने चेहरे पर रहने देंगे फॉर अप्रॉक्सीमेटली 10 टू 15 मिनट्स, जब तक वो यू नो वो ग्लो, वो जो ब्लड का रश आपको अपने चेहरे पर महसूस होता है, सिर्फ तब तक। इसके बाद आप या तो नहा लीजिए अगर सुबह के समय कर रहे हैं तो, अदरवाइज अगर दिन के समय, शाम के समय कर रहे हैं जब आपको नहाना नहीं है इसके बाद, तो आप इसको दोबारा से सिर्फ एक प्लेन और क्लीन क्लॉथ से वाइप ऑफ कर दीजिए एंड दैट्स इट। ये कॉमेडोजेनिक ऑयल्स नहीं है, ये आपके चेहरे पर टिकेंगे नहीं, आपको परेशान नहीं करेंगे, आपके छिद्रों में जमेंगे नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है ऑयल यूजेज की कि वो आपकी स्किन पर जमना नहीं चाहिए, परेशान नहीं करना चाहिए, जो ये ऑयल्स बिल्कुल नहीं करेंगे, ना इंडिविजुअली और ना ही इस ब्लेंड में। Once you wipe clean your face, आप देखेंगे कि आपकी स्किन इतनी रेडिएंट हो रखी है, इतनी ग्लॉसियर हो रखी है, इतनी शाइनियर हो रखी है कि आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। जैसा कि मैंने कहा ये नेचुरल रेमेडी है, सिर्फ एक बार में मत एक्सपेक्ट कीजिएगा कि कुछ मैजिक हो रहा है। कंटिन्यूसली यूज़ करते रहिएगा, पॉजिटिव रहिएगा, इंग्रेडिएंट्स के बारे में पढ़ते रहिएगा। केसर के बारे में मैं आपको क्या कह रही हूँ, अगर आप अपनी, लोग कहते हैं ना हमारी स्किन थोड़ी सी डल लगती है, केसर से ज़्यादा आपकी स्किन को निखारने के लिए कोई चीज़ नहीं है। It's very expensive undoubtedly, लेकिन कुछ स्ट्रैंड्स की बात है यहाँ पर, तो हम डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं और अपनी स्किन के लिए नेचुरली वो ग्लो प्राप्त कर सकते हैं जो कोई भी कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट आपको नहीं दे सकता। तो मेरे परिवार के लिए मेरी ये जो कोशिशें रहती हैं कि सिंपल ingredient से अपने चेहरे को, अपनी बॉडी को, अपने बालों को, अपने दांतों को, अपने आप को खुश कर सकते हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं। आशा करती हूँ मेरी ये प्रस्तुति आपको समझ में आई है, आपको ये समझ में आया कि कैसे इसको ट्राई करना है अपने लिए और बेहतरीन रिजल्ट्स पाने हैं। आपको एक प्रस्तुति कैसी लगी नीचे लिखकर मुझे अवश्य बताइएगा। चैनल से जुड़े हुए हैं पहले से ही तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नए हैं तो मैजिक देख चुके हैं और ऐसे ही बहुत सारे मैजिक और देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए Preity Prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। आप सभी को आने वाले वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और ढेर सारा प्यार। Lots of love, take care. कि मैं की स्किन दिखा रहे थे, मैं अपनी स्किन दिखाई
गोगले वोगले वो। मेरे इसलिए इसलिए मैं ऐसे ही हूँ क्योंकि मैंने लगाया है क्रीम लगा, मैंने क्रीम लगाया है और अच्छा सा तेल लगाया और मैंने इधर मलाई भी लगाई, इसलिए मैं ऐसे ही हो गई।